हमारे चैनल को Subscribe करें और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए Bell icon जरूर दबाएं।
Quiz और कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने से सिर्फ हमारी नॉलेज ही नहीं बढ़ती है, बल्कि हम प्राइजेस भी जीत सकते हैं। प्राइजेस चाहे कैश में हो या काइंड में। 8 मई 2021 को Amazon ने Mothers Day quiz contest launch किया। अब ये रियल टाइम में नंबर वन पे ट्रेंड हो रहा है, यानी बहुत सारे लोग इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, इसे सर्च कर रहे हैं। तो मैंने सोचा कि इस पर एक वीडियो बना दूं ताकि आपको ये बता सकूं कि इस quiz कॉन्टेस्ट में कैसे पार्टिसिपेट करना है, और फिर मैं आपको इस कॉन्टेस्ट में जो उस quiz में सवाल पूछे गए हैं उनके सही जवाब भी बताऊंगा, ताकि आपको quiz में पार्टिसिपेट करना बहुत आसान हो जाए। हालांकि ये थोड़ी सी चीटिंग है, पर ठीक है, कर लेते हैं आपको जितवाने के लिए। quiz के सवालों से डिस्कशन से पहले आपसे एक बात पूछूं कि क्या आप अपने घर में खारे पानी की प्रॉब्लम से परेशान हैं? क्या आप अपने बोरवेल के पानी की वजह से जो लाइम स्केल आपके पाइप्स में, नलों में, शावर्स में जमा होती है, जो आपके बाथरूम टाइल्स को, आपके वॉश बेसिन्स और कमोड्स को ख़राब करती है, जहां नई प्रॉपर्टीज़ भी बड़ी पुरानी दिखने लगती है और आपका स्किन भी ख़राब होता है और आपके बाल झड़ने लगते हैं। अगर आप ये सारी प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं तो फिर आप मेरे स्क्रीन पे दिए गए नीति प्योर के इस नंबर पे कॉल करें, और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं आपको एक व्हाट्सएप आइकन दूंगा। अगर आप उस पर क्लिक करते हैं तो सीधा नीति प्योर के आप व्हाट्सएप चैट पर पहुंच जाएंगे, जिसमें आप इस कंपनी को अपने प्रॉब्लम्स बता सकते हैं और ये आपको देंगे इसका कोई बेहतरीन सॉल्यूशन। चलिए अब आ जाएं मदर्स डे quiz पर। Amazon ने Mothers Day quiz contest 8 May 2021 को लॉन्च किया है और ये 21 मई तक खुला रहेगा। आप इस दौरान कभी भी इस quiz में पार्टिसिपेट कर सकते हैं और फिर 22 मई 2021 को रिजल्ट्स डिक्लेयर किए जाएंगे। अगर आप ये quiz में जीत जाते हैं तो आपको ईमेल के ज़रिए इतला दी जाएगी, या फिर आप Amazon पे विनर्स के लिस्ट में जाकर अपना नाम चेक कर सकते हैं। और एक इम्पॉर्टेंट बात यह है कि ये Amazon के वेब वर्जन पर आपको quiz नहीं मिलेगा। इसके लिए आपको अपने smartphone पर google play store से Amazon ऐप डाउनलोड करना होगा, या फिर आप Apple app store से भी Amazon mobile app download कर सकते हो। अगर आपने अब तक Amazon पे कभी रजिस्टर ही नहीं किया तो ये ऐप डाउनलोड करने के बाद आप रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कर लीजिए, या अगर आप पहले से ही रजिस्टर्ड हो तो आप ऐप में सीधा-सीधा login कीजिए, और जब आप login करेंगे तो ये पेज कुछ आपको ऐसा दिखेगा, और फिर उसके बाद आप मेनू में चले जाइए।
मेनू में आपको मिलेगा प्रोग्राम एंड फीचर्स। जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो वो आपको ले जाएगा एक दूसरे पेज पर जो ऐसा दिखता है, जहां पर फन जोन आपको लिस्ट में एक आइकन मिल जाएगा। उस फन जोन पर आप क्लिक कीजिए और फिर आप पहुंच जाएंगे कॉन्टेस्ट के पेज पर जो कुछ ऐसा दिखता है। यहाँ पर आप स्क्रॉल डाउन करें तो आपको बहुत सारे कॉन्टेस्ट मिलेंगे जो अभी चल रहे हैं या फिर जो पुराने ख़त्म हो चुके हैं। इसमें सबसे ऊपर टॉप बैनर है मदर्स डे क्विज कॉन्टेस्ट। इस बैनर पर आप क्लिक करेंगे तो खुल जाएगा फिर कॉन्टेस्ट का पेज। यहाँ पर आपको पांच सवालों के जवाब देने हैं। हर सवाल के नीचे आपको एक मल्टीपल चॉइस चार जवाब मिलेंगे। इस जवाब में आपको सही जवाब पर क्लिक करना है। जब आप सही जवाब पर क्लिक करते हैं तो वो आइकन ग्रीन हो जाता है और फिर आपको स्क्रीन पे नीचे भी Amazon की तरफ से बताया जाएगा कि ये आंसर आपने सही चुना या गलत। तो चलिए देखते हैं कि ये पांच सवाल कौन से हैं और फिर आपको बताऊंगा उन पांच सवालों के सही जवाब। पहला सवाल ये है कि मदर्स डे सेलिब्रेशन की शुरुआत पहली मर्तबा जब हुई थी जब एना जार्विस ने अपनी मरहूम माँ के लिए एक मेमोरियल सर्विस ऑर्गेनाइज की। अब आपको ये बताना है कि ये पहली मर्तबा कौन से शहर में ऑर्गेनाइज किया गया था। इसके मल्टीपल चॉइस में चार जवाब है और इसमें आपको चुनना है Grafton, West Virginia. दूसरा सवाल है, वो कंपनी का नाम बताइए जिसका एडवर्टाइजिंग कैंपेन नई सोच, इसके दौरान एक क्रिकेट मैच में इंडियन क्रिकेटर्स ने अपनी जर्सी पर अपनी माँ का नाम लिखवाया था। इस सवाल के भी चार जवाब दिए गए हैं जिसमें से आपको सही जवाब चुनना है और अगर आप सही जवाब नहीं जानते हैं तो इस सवाल का सही जवाब है Star. तीसरा सवाल है, सेरेना विलियम्स ने 2017 में उनकी प्रेगनेंसी के दौरान कौन सा ग्रैंड स्लैम जीता था। इस सवाल के भी चार जवाब दिए गए हैं जिसमें सिर्फ एक सवाल सही है और अगर आप सही सवाल नहीं जानते हैं तो मैं आपको बता दूं कि इसका सही जवाब है Australian Open. चौथा सवाल, वो ऑथर का नाम बताइए जो एक एनजीओ की प्रेसिडेंट है, जिस एनजीओ का नाम है जिंजरब्रेड, और ये एनजीओ सिंगल पेरेंट्स के साथ काम करता है। इसके भी चार जवाब दिए गए हैं जिसमें से सिर्फ एक ही जवाब सही है और वो एक सही जवाब है J.K. Rowling. पांचवा और आखिरी सवाल है, मारी क्यूरी जो एक बहुत ही बड़ी साइंटिस्ट थी, नोबेल प्राइज़ विनर थी, इनकी भी एक औलाद नोबेल प्राइज़ विनर बनी। तो आपको ये बताना है कि उन्होंने कौन से शोबे में या फिर कौन सी फील्ड में ये नोबेल प्राइज़ जीता था। इसका सही जवाब है Chemistry.
तो ये कंप्लीट हुआ quiz कॉन्टेस्ट, पांच सवाल और पांच सवालों के सही जवाब। अब ये जब सब आपको मिल चुके हैं तो फिर अब आप फ़ौरन क्या कीजिए कि Amazon ऐप डाउनलोड कीजिए अपने स्मार्टफोन्स पर और डेफिनेटली पार्टिसिपेट कीजिए। ऐसा हो सकता है कि आप ये कॉन्टेस्ट जीत जाएं और 22 तारीख को विनर्स लिस्ट में आप अपना नाम चेक करना ना भूलें। आप मेरे चैनल को Subscribe करें और Bell icon पर भी दबा दें और मेरा ये वीडियो दूसरों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी सही सवालों के जवाब जान लें और ये कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट कर सकें। और हाँ, बहुत इंपॉर्टेंट बात, मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। मुझे ज़रूर बताएं कि आपने मेरा वीडियो देखने के बाद कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट किया या नहीं। और अगर आप कुछ और भी पूछना चाहते हैं तो मेरे वीडियो के नीचे कमेंट्स में टाइप करके मुझसे ज़रूर पूछें।